नमस्कार, आप देख रहे हैं दो का दम। मैं हूं आपके साथ तिलक चावला और साथ ही आज दो के दम में हमेशा की तरह मेरे साथ मौजूद है मेरे सहयोगी हरीश जायसवाल जी। आज दो के दम में बात होगी उत्तराखंड के एक ऐसी शख्सियत की जो इस वक्त उत्तराखंड कांग्रेस को अपने कंधों पर आगे बढ़ाने की कोशिश में है, जहां पर विपक्ष के रूप में कांग्रेस इस वक्त आईसीयू में दिखाई दे रही है। लेकिन क्या एक डॉक्टर की तरह नए प्रदेश अध्यक्ष कांग्रेस को खड़ा कर पाएंगे? क्या वाकई में उनकी वो वैक्सीन काम कर पाएगी संगठन को एकजुट करने में, जिसका दम कांग्रेस संगठन के नेता भर रहे हैं? तो हमारे साथ मौजूद हैं नए नवेले प्रदेश अध्यक्ष करण माहरा साहब। माहरा साहब, बहुत बहुत स्वागत है News World India के लिए वक्त निकाला आपने।
Thank you very much.
Mahra साहब, सबसे पहले कुछ खट्टे कुछ मीठे सवाल हों तो पहले मीठे या खट्टे?
खट्टे।
खट्टे सवाल। चलिए, मतलब समझ गए, कप्तान जो है एग्रेसिव मूड में है, लेकिन लेकिन आपको नई भूमिका मिली है तो सबसे पहले आपको बहुत बहुत शुभकामनाएं।
धन्यवाद सर।
तो नए प्रदेश अध्यक्ष से शुरू करते हैं मुकाबला। प्रदेश अध्यक्ष जी, सबसे पहले जो जिम्मेदारी आपको मिली, कभी सोचा था प्रदेश अध्यक्ष की जिम्मेदारी मिलेगी?
मैंने कभी इस ओर ध्यान नहीं था, संगठन के लिए काम कर रहा हूँ, कभी नहीं सोचा था।
कभी नहीं सोचा था। आपको क्या लगता है कि आपको क्यों ये मौका मिला?
जो ताकत है, जुझारूपन जो है, और थोड़ा मैं स्ट्रिक्ट हूँ कुछ चीज़ों को लेकर, शायद इसीलिए शीर्ष नेतृत्व ने ये जिम्मेदारी मुझे दी है।
यही गुण तो माननीय पूर्व प्रदेश अध्यक्ष गणेश गोदियाल जी के अंदर भी थे, तो फिर आप में अंदर अलग क्या है?
जैसा कि आपने कहा कि पार्टी इस समय दिक्कत में है, लोगों को एक नयापन की आवश्यकता थी और कार्यकर्ता मतलब जो इस समय चुनाव से पहले का माहौल था, ऐसा लग रहा था कि गवर्नमेंट कांग्रेस की बनेगी। इवन सरकारी कर्मचारी भी जहाँ भी चर्चाएं हो रही थी कांग्रेस के लिए बोल रहे थे। उन सारी चीज़ों के बाद जब रिजल्ट्स आए हैं तो कार्यकर्ता हतोत्साहित है।
करण साहब, आपने कहा कि गांव-गांव जाकर लोगों तक कांग्रेस की बात पहुंचाओ, पर आपको लगता है कि आपकी पार्टी के अंदर वरिष्ठ नेताओं में मनभेद, मतभेद दोनों दिखाई दे रहे हैं और खुले रूप से दिखाई दे रहे हैं।
जी।
जब अंदर ही सही नहीं है तो गांव जाके क्या करोगे आप?
मैं इसमें एक आपकी बात पे इतना ही कहूँगा क्योंकि कम्युनिकेशन गैप है जो मुझे महसूस होता है।
जैसे कि
संवाद ज़रूरी है, संवाद में कमी है आपस में जो सीनियर्स हैं जिनके आप जिक्र कर रहे हैं सीनियर्स की।
किसके किसके संवाद में कमी है?
मैं ये चाहता हूँ मैं ये चाहता हूँ कि सभी लोग बैठे और मैं एक बड़ा चेंज करने जा रहा हूँ जो आपको छः या सात महीने के अंदर दिखाई देगा।
कौन है सर वो? आपने संवाद का जिक्र किया, संवाद की कमी आपको किन में और कहाँ दिखाई दी? क्या कमी दिखाई दी आपको संवाद की?
संवाद की कमी यह है कि पोर्टल्स के माध्यम से कोई न्यूज़ आ रही है मेरे अगेंस्ट, अगर किसी ने कहा है, कहा है या नहीं कहा पता नहीं, मैं उसको मान ले रहा हूँ कि उस मतलब किसी आदमी ने ये कहा है।
हम्म हम्म नहीं, ये तो पत्रकार और नेता के बीच की बात है।
ऐसे ऐसे ऐसे
क्या नेताओं के बीच में इस तरह का कम्युनिकेशन गैप है?
कम्युनिकेशन गैप है और उसके लिए ज़रूरत है कि महीने की मंथली या ऐसी कोई मीटिंग्स हों किसी ना किसी बहाने से, किसी माध्यम से, ताकि आपस में उठना बैठना और जो भी बातें होनी वो आमने सामने हों बातें, तो उसी समय दिक्कत होता है।
नहीं तो आपकी जिस दिन ताजपोशी थी उसी दिन मंच पर दिखाई दिया वो कम्युनिकेशन गैप, तो खुले तौर पर दिखाई दिया। आपके प्रदेश प्रभारी जो है वो आपके सबसे बड़े चेहरे पर निशाना साधते हैं, वो आपके प्रदेश प्रभारी पर निशाना साधते हैं।
मुझे नहीं लगा कि किसी ऐसे सेंटेंस मैंने नहीं सुना प्रभारी के मुंह से कि उन्होंने किसी नेता के खिलाफ कुछ कहा हो, और शीर्ष नेतृत्व ने भी ऐसी कोई बात हमारे यहाँ के चाहे वो हरीश रावत जी बोले हों या गणेश गोदियाल जी बोले हों, किसी ने भी अब उसकी बात का आप मंतव्य कुछ भी निकाला जा सकता है।
हम्म आप निकाल दीजिए।
मेरे हिसाब से तो किसी ने कोई गलत बात नहीं कही।
गलत नहीं कहा।
हरीश रावत जी ने एक शब्द ये कहा कि गढ़वाल कुमाऊं में बैलेंस की बात उन्होंने कही, वो प्रभारी पे नहीं जाती, उस वो उनका एक सुझाव, क्योंकि जो घर का बड़ा होता है उसको सुझाव देने की उसकी क्षमता।
हम्म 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 तो फिर आपने नहीं पूछा हरीश रावत जी से, जब आप जब आप जिम्मेदारी आपकी थी तब उस वक्त गणेश गोदियाल जी कहाँ से और प्रीतम सिंह जी कहाँ से थे?
नहीं, मैंने उसका जवाब नहीं, मैं मैं कोई लड़ाई नहीं करना चाहता।
नहीं नहीं, मैं लड़ाई के मूड में नहीं, आप आपको भी पूछना चाहिए था ना।
मैंने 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 अप, अपनी बात मैंने मंच से ही कह दी थी।
हम्म
मैंने उदाहरण दिया था 2002 का, मैंने उदाहरण दिया अजय भट्ट जी का कि जो नेता प्रतिपक्ष और बीजेपी के अध्यक्ष दोनों पदों पर रहे।
हम्म जी हम्म
मैंने उदाहरण दिया त्रिवेंद्र रावत जी, तीरथ रावत जी के मुख्यमंत्री रहते हुए मदन कौशिक जी का अध्यक्ष बनते हुए।
हम्म
ऐसे ही बात की जाती है।
आपने कहा मतभेद, आजकल हरीश धामी जी से आपके बड़े पहले करीबी माने जाते थे, आजकल मतभेद दिखाई दे रहा है, उनकी तरफ से कुछ है?
मेरा कोई मतभेद नहीं है, ना ही मैंने उनके मैंने ना ही मैंने कोई चीज़ उनके लिए व्यक्तिगत तौर पे कही। आपने अगर मेरा सुना भी, मैंने उनको नारियल की उपाधि दी, मैंने कहा बाहर से सख्त अंदर से नरम है।
हम्म
मुझे लगता है वो जो उन्होंने बोला आवेश में बोला, लेकिन वो जो चीज़ें बोली गई हैं उनका परीक्षण करने के लिए हमने कमेटी का गठन करने की बात कही है।
क्या लगता है आपको धामी जितना गुस्से में क्यों है?
गुस्से में क्यों है ये तो वही बता सकते हैं, लेकिन गुस्से में और इच्छाएं सबकी होती हैं, लेकिन बात करने का एक तरीका होता है।
हम्म
पार्टी के अंदर डिसिप्लिन होना चाहिए, पार्टी प्लेटफॉर्म में बातें आनी चाहिए और किस स्तर तक जाकर हम बातें करें उस पर
आप ये कह रहे हैं आप उनको नोटिस भेजेंगे,
निश्चित है अगर कमेटी इस तरीके का निर्णय देती तो नोटिस भेजा जाएगा निश्चित ही।
तो हरीश धामी को नोटिस भेज देंगे आप? पक्का?
हाँ।
आपको नहीं लगता इससे मामला और बढ़ेगा?
देखिए साहब, चौंतीस होंगे तो भी विपक्ष में है, बीस होंगे तो भी विपक्ष में है।
हम्म
पिछली बार हमें ग्यारह लोग थे तो भी हम विपक्ष में थे। 2027 तक सरकार तो बनने वाली नहीं है।
तो आप ये कह रहे हैं एक विकेट गिरने वाला और
नहीं, मैं ये नहीं करा गिरने वाला है। मेरा केवल यह है कि भाई उसको भी मौका मिलना चाहिए।
हम्म
अगर उन्होंने कुछ कहा है या चीज़ें पार्टी तक आई हैं, हाईकमान तक अगर कोई चीज़ गई है, तो हम उनको नोटिस भेजने का मतलब ही नहीं कि हमने उनको बाहर निकाल दिया। नोटिस भेजने का मतलब वो अपनी बात तो रखेगा कि उसने ऐसा करा तो क्यों किया करके। अभी तो बातचीत ही होनी है।
नहीं, आप ये कह रहे हैं नोटिस देंगे तो फिर इसका मतलब कार्रवाई करनी पड़ेगी आपको। मैं आपको उदाहरण के साथ बता सकता हूं, आप ही के संगठन के रूप में अगर मैं देखूं तो प्रदेश अध्यक्ष की भूमिका यशपाल आर्य संभाल रहे थे। आपको याद होगा उस वक्त आप शायद विधायक की भूमिका में थे। सौ नोटिस जारी हुए थे एक दिन के अंदर अनुशासन समिति के, और धीरेन्द्र प्रताप उस वक्त और भंडारी जी आपके अध्यक्ष हुआ करते थे, और एक घंटे के अंदर वो सौ के सौ नोटिस वापस हुए थे। करण माहरा कर लेंगे?
देखिए, पहले क्या हुआ उसके लिए मैं जिम्मेदार नहीं। मैंने इसीलिए स्वयं कोई निर्णय नहीं लिया। मैंने कहा कि जो सीनियर्स हैं उनकी एक कमेटी बनाएंगे, वो जो व्हाट्सएप में या फेसबुक में जो चीज़ें कंटेंट्स आए हैं उनको देखना है, उनने जो वीडियोज़ उनकी जारी हुए हैं उनको देखने के बाद जो भी सो कॉल नोटिस भेजा जाना है वो उस जो हमारी टीम है वो करे।
आपको दुख हुआ धामी जी ने इस तरह से बातें कही?
हाँ, क्योंकि तीसरी बार के विधायक हैं, मैच्योर भी हैं, ऐसा नहीं कि इमेच्योर आदमी है, मैच्योर हैं और उनको पता होना चाहिए था कि जिस पार्टी ने यूथ कांग्रेस के एक लड़के को उठाकर विधायक का टिकट दिया और उनको तीन बार विधायक बनने का मौका दिया, जब कोई विधायक इतना सीनियर विधायक ये कहे कि मैं विपक्ष जो हमारी अपोनेंट पार्टी है उसके मुख्यमंत्री के लिए अपनी सीट खाली करूँगा, तो रह क्या जाता है?
हम्म हम्म।
इससे बड़ा दुख का कारण और क्या हो सकता है? और मैं इस बात के लिए ज़्यादा दुखी हूँ एज ए अध्यक्ष तो मैं नहीं कहना चाहता, जितना मैं उनका सहयोगी रहा हूँ, जितना हम लोग ने साथ समय बिताया है, उस वजह से मुझे ज़रूर दुख है। मैं क्यों?
कहीं ऐसा तो नहीं कि स्क्रिप्ट कोई और लिख रहा था?
अब ये तो जब हरीश धामी जी उत्तर देंगे तभी समझ सकता हूँ, क्योंकि मेरी अभी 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 तक
नहीं, डायलॉग डिलीवरी आपको नहीं लगता कि ये डायलॉग डिलीवरी जो है किसी और ने स्क्रिप्ट लिखी हुई थी?
हो सकता है किसी ने उकसाया हो, हो सकता
हो सकता है ना? तो आपको ये भी मालूम होगा कि उनको टिकट किसने दिलवाया था यूथ कांग्रेस में?
है। यूथ कांग्रेस से टिकट तो उनको राहुल जी ने दिया था, राहुल जी ने दिया।
राहुल जी ने। पैरवी तो हरीश रावत जी ने की थी। एकलव्य बन के उन्होंने कहा कि मैं अंगूठा काट दूंगा, अपना गुरु को गुरु दक्षिणा दे दूंगा।
नहीं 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 अगर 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 हरीश जी ने टिकट दिया होता तो आनंद रावत जी जो प्रदेश अध्यक्ष थे वो वो भी यूथ कांग्रेस के अध्यक्ष रहे, लेकिन टिकट नहीं नहीं देखिए फिर
जी, यूथ कांग्रेस के। लेकिन उस वक्त परिवारवाद की बात आ रही थी। लेकिन आप तो जानते गुरु और चेले का रिश्ता है।
मेरी जो मेरी जो जानकारी मेरी जो जानकारी है,
क्या गुरु और चेले का रिश्ता नहीं है? लेकिन गुरु और चेले का रिश्ता तो है ही, आप जानते हैं।
मेरा भी मामा और भांजे का रिश्ता है।
आपका मामा भांजे का है, लेकिन वहां पर तो गुरु और चेले का है। वो तो कहते हैं एकलव्य की तरह अंगूठा काट दूंगा, तो डायलॉग डिलीवरी कहीं मामा तो नहीं लिख रहे?
अब अब देखिए ना, ये कहना कि मैं गुरु के लिए अंगूठा काट दूंगा, वही शख्स, मैं यही तो कह रहा हूँ कि दुख का कारण ये है कि वही शख्स जो कहता है कि मैं गुरु के लिए अंगूठा काट दूंगा, वो असली गुरु को नहीं पहचाना जिसने उसको पहचान दी, जिसने उसको विधायक बनाया, जिस पार्टी जिस आइडियोलॉजी के लिए साथ वो जुड़ा यूथ कांग्रेस है। ऐसा नहीं कि तो असली गुरु तो कांग्रेस है।
असली गुरु कौन है? जी की बात कर रहे हैं।
कांग्रेस के अंदर गुटबाजी दो धड़ों में बटी हुई है, हरीश रावत और प्रीतम सिंह। कैसे कंट्रोल करोगे आप इसको?
देखो मैं दोनों का प्यारा हूँ, मैं हाँ मैं दोनों का प्यारा, मैं वही बता रहा हूँ, मैं दोनों का प्यारा हूँ, तो एटलीस्ट इतना लिहाज तो होगा कि मेरे अध्यक्ष
आप प्यारे हो ना, पार्टी के अंदर कैसे करोगे?
मतलब आप मान गए कि दो गुट हैं कम से कम,
नहीं, इसमें मानने नहीं मानने का क्या है, जब भी सार्वजनिक है।
सार्वजनिक है।
बीजेपी में भी अगर देखें तो अजय भट्ट जी का एक गुट है, निशंक जी का एक गुट है, खंडूरी जी का अलग गुट था, अभी
हम्म हम्म तो अब आपके यहाँ तो सिर्फ दो ही बचे ना, तो इसलिए आपको संभालना वो भी खत्म हो जाएगा।
तो वो वो वो, वो भी खत्म हो जाएगा, वो भी खत्म, वो खत्म ऐसे होगा जब, क्योंकि दोनों बड़े नेता हैं और दोनों जिम्मेदार, दोनों देखिए पार्टी के अध्यक्ष रहे हैं और हरीश रावत जी मुख्यमंत्री रहे तो ये सीएलपी और कैबिनेट मिनिस्टर रहे हैं।
वो कैसे खत्म कर लेंगे आप? हम्म
तो ऐसा नहीं कि पार्टी ने इन लोगों को कुछ नहीं दिया है, सभी कुछ पार्टी ने जो मान सम्मान दे सकते मैक्सिमम पार्टी ने दोनों को दिया है। और पार्टी और दोनों,
दोनों के बीच में विवाद क्या है, आप समझ पाए इतने दिनों में क्या विवाद है?
मैं एक चीज़ आपके चैनल में साफ साफ कहना चाहता हूँ, विवाद नेताओं में नहीं होता कभी भी।
किस में है?
विवाद होता है चेलों में, जो चेले साथ में चलते हैं वही अनाप शनाप टिप्पणियाँ करते हैं और उसी से एक खाई बनती है।
चेलों में।
एक दो बार
हरीश रावत जी के तो बहुत सारे चेले हैं, आप कौन से चेलों की बात कर?
प्रीतम सिंह जी के भी, हम भी बहुत, हम भी चेले रहे हैं दोनों के, हम दोनों के चेले रहे हैं, हम तो प्रीतम सिंह जी के साथ भी हर आंदोलन में रहे और हरीश रावत जी के साथ भी हर आंदोलन में रहे, तो हम भी चेले हैं, हम भी आज, आज भी चेले हैं।
अच्छा, प्रीतम सिंह। अच्छा, मतलब विवाद चेलों के बीच में है, गुरुओं के बीच में नहीं है।
गुरुओं में नहीं होता, मैं यही कह रहा हूँ ना, दोनों गंभीर हैं दोनों।
हम्म, तो अब तो प्रीतम जी ने बोल दिया ना वो कहीं नहीं जाएंगे अब।
वो पहले से बोल रहे हैं, पहले दिन से बोल रहे हैं कि मैं पार्टी नहीं छोड़ूँ।
अच्छा, वो अफवाहें फैलाई जा रही थी।
हाँ जी,
नहीं तो वो कौन अफवाहें फैला रहा है, क्यों फैला रहा है? स्क्रिप्ट वहाँ भी कोई लिख रहा है क्या?
इस समय तो स्क्रिप्ट सब केवल बीजेपी लिख रही है सर।
बीजेपी लिख रही है।
आप लोगों की पार्टी की लड़ाई आजकल सड़क पर दिखाई देती है, वो कहाँ गया अनुशासन आपकी पार्टी का?
अनुशासन मेरी पार्टी का नहीं, ये तो सब पार्टी में हो रहा है। लेकिन ये मैं मैंने कहा ना, लीडरशिप खत्म हो रही है।
जी।
जो लोगों का विश्वास था हम नेताओं ने वो खोया है कहीं ना कहीं। आज जब कोई नेता कुछ कहता है तो उसमें से आधे से ज़्यादा लोग ये सोचते हैं बोल गया बस, ये तो नेता है कह गया है, क्योंकि बहुत बार ठगे गए हैं लोग।
जिस एकजुटता की आप बात कर रहे हैं जी, हरीश रावत जी से आशीर्वाद मिल गया?
हाँ, तीन चार बार मैं नॉर्मली गया हूँ, अभी परसों में।
नहीं, पहली बार गए थे तो कुछ इस तरह की बातें आई थी कि रिस्पांस नहीं किया।
नहीं, उन्होंने रिस्पांस दिया। देखिए, उनकी वाइफ एडमिट थी, मैक्स में उस दिन एडमिट थी, और होता है मैं अचानक चले जाऊँ और घर का माहौल ठीक नहीं हो तो आदमी हकबक उसमें हड़बड़ा, मुझे छोड़ने के लिए ड्राइंग रूम तक आए। अब उसमें लोगों ने स्टोरी बना दी कि साहब फूल नहीं पकड़ा, बीबी एडमिट है, अब हो सकता है नहीं कर पा रहे हों उस समय कंट्रोल, क्योंकि परेशान थे और आठ दिन से हमारी सिस्टर जो है वो मैक्स में एडमिट थी। तो बहुत सारी चीज़ें हैं, इन चीज़ों में ज़्यादा ध्यान देने की।
हरीश रावत जी ने कुछ और टिप्स दिया आपको?
हाँ, उन्होंने यही कहा कि जो हुआ हुआ है, क्योंकि हारे हैं और कार्यकर्ता बहुत निराश है।
अच्छा कप्तान साहब, आप जानते हैं ना आपकी कितनी खामियां हैं यहाँ पर, कितने जख्म हैं इस संगठन के भीतर, मरहम भी लगाना है सब कुछ, लेकिन एक कप्तान के रूप में आपने हिट लिस्ट बनाई है कुछ?
हिट लिस्ट तो नहीं कह सकते, मैंने पॉइंट्स बनाए हैं कि किन किन चीज़ों में मुझे काम करना है।
नहीं, आपको तो मालूम है ना कि चेले कहाँ कहाँ फिट हैं, कहाँ कहाँ।
आपको आ, कुछ तो अभी कम दिख रहे होंगे जब आप आए हैं, पहली बार आए हैं, पहले भी आप आए हैं, कुछ आज वो चेहरे कम दिख रहे होंगे।
चेलों की छटनी कर दी आपने, चेले खुद चले गए।
मैंने छटनी नहीं की। मैं यहाँ मेरा हाँ मेरा काम करने का तरीका ऐसा है कि आदमी को पता चल जाता है कि मुझे पसंद कर रहा है नहीं कर रहा है। जब मैं बहुत दिनों तक अगर इग्नोर करूँगा तो वो क्यों बैठेगा आगे? मैं जो काम करने वाले लोग हैं उनके संग मिल रहा है।
चेले गुरु को बता दें कि भैया हमारी तो अब तो पूछ ही नहीं हो रही।
नहीं, मैं गुरु को पूछ रहा हूँ ना, लेकिन
अच्छा, गुरु को पूछ रहे हैं।
हाँ
अच्छा, आपकी एक स्ट्रेंथ थी नरेंद्र तिवारी जी की टाइम से, इंडस्ट्रियल एरिया आप लोग उत्तराखंड में लाए थे, और आज बीजेपी भी साफ शब्दों में कहती है कि नरेंद्र तिवारी जी की ये पहल थी और उन्होंने बहुत अच्छा काम किया। आप लोगों ने कभी इसके बारे में जिक्र नहीं किया कि इसमें कमियां हैं या इंडस्ट्री वापस जा रही है।
नहीं, इसमें जब हमारा विशेष पैकेज बंद किया, बहुत सारी बातें आई। इंडस्ट्रीज जब वापस गई, ये तो हमारा चिंता का विषय है भी। सब्सिडी खाने के बाद लोग यहाँ से शिफ्ट हो जा रहे हैं, तो इन सारे पहलुओं पर काम करने की ज़रूरत है। जैसे मैंने बताया कि बहुत सारे प्लान्स और ऐसी चीज़ें हैं जिनको हमको अपने वर्कर्स से डिस्कस करना है। जैसे तिलक भाई ने कहा कि रोज़गार पे आप लोगों का फोकस है। पूरे कोरोना काल में पैरामेडिकल के जो बच्चे थे उन लोगों ने बहुत मदद की।
उस समय कोरोना वॉरियर्स का इनाम भी मिल गया। आप जानकर आश्चर्य करेंगे कि वो आज हड़ताल में है। सोलह से ज़्यादा बच्चों को बाहर कर दिया गया है, जबकि हकीकत ये थी कि जो मंत्री जी हैं उस समय मंत्री थे स्वास्थ्य के, उन्होंने बयान दिया था हाउस में कि मैं हम किसी को निकालने नहीं जा रहे, इनको समायोजित किया जाएगा। तो ये सारी चीज़ें, जैसे आपने इंडस्ट्री की बात की, इंडस्ट्री में जो सब्सिडीज जा रही हैं, उसके बाद सब्सिडी जैसी ख़त्म हो रही है आप देखिएगा वो यहाँ से वाइन करके चले जा रहे हैं।
अध्यक्ष जी, तो ये भी तो देखिए आठ लाख बहत्तर हज़ार जो आपके रजिस्टर्ड बेरोजगार हैं, वो रजिस्टर्ड बेरोजगार अभी तो आए नहीं होंगे, उनकी संख्या और उनकी तादाद है ना। अगर आप सरकार को ये चुनौती दे रहे हैं बार बार कि भैया आप अपने जितना रोजगार दिया आप आंकड़ा पेश करिए, विभाग अनुसार करिए, लगातार हम भी ये बात कह रहे हैं, लेकिन कम से कम आप भी तो एक उदाहरण पेश करिए कि हरीश रावत जी के शासनकाल में हमने इतना रोजगार दिया था, इतने लोगों को दिया था और ये विभाग अनुसार दिया था। सरकार सरकार के सामने चुनौती है। Karan Mehra ये क्यों नहीं कहते कि हम ये आंकड़ा लेकर आए हैं, सरकार सामने रखे।
बार बार करते रहे हैं। और अभी देखिए मैं आज नौवां दिन है मुझे ज्वाइन किए हुए, और उसमें मैंने कई किस्म की अपनी बैठकें और चीज़ें की, तैयारियां कर रहे हैं।
जी।
मैं बिना तैयारी के कोई चीज़ नहीं करता। विधानसभा में चाहे मेरे को बोलना हो, आप मेरे पुराने वीडियोस देख लीजिए, चाहे आज का काम है, मैं कोई भी हैफेजर्ड वे में मैं कोई चीज़ नहीं करना चाहता। जैसे हरीश हरीश रावत जी के टाइम पे पंद्रह लाख लड़कियों को पुलिस में दिया गया, उसके बाद कई पंद्रह हज़ार पंद्रह हज़ार जो गर्ल्स हैं वो आई हैं आज सब इंस्पेक्टर पद पे और अन्य पद में उत्तराखंड पुलिस में।
प्रदेश सरकार भी यही बात कह रहे हैं। पंद्रह लाख उत्तराखंड पुलिस में भर्ती हुई।
तो इस तरह के बहुत सारे आंकड़े हैं, हम उनको कलेक्ट करके उसके बाद ही इन चीज़ों में आने की ज़रूरत है। मैं अभी गढ़वाल दौरे से जाऊँ आऊँगा। अभी हम जितने टू टू जी से लेके ये जितने हम स्कैम्स की बात आई थी उनकी हम लोगों ने एक पूरी
नहीं, आप टू जी छोड़िए, यहाँ तो छप्पन छप्पन और एक सौ छप्पन घोटाला, एक घोटाला सिद्ध नहीं हुआ आपके उत्तराखंड में। एक घोटाला, एक नेता आप मुझे बता दीजिए अगर कोई सिद्ध हुआ हो।
मैं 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 बताता हूँ। मैंने आपकी बात कर, मेरी बात कट गई। मैंने आपसे मैं केवल ये कहना चाह रहा था कि मैं तैयारी के साथ करना चाहता हूँ। जब मैं पूरी चीज़ें मेरे पास डॉक्यूमेंट्स सारी चीज़ें होंगी तभी मैं इन चीज़ों को एक एक करके विषय उठाऊंगा। मैंने कहा ना मेरे प्लान्स हैं आगे के। मैं टू जी और उसकी बात इसलिए कर रहा हूँ कि उस समय वर्तमान समय में क्या हुआ और आज क्या स्थिति है, इन चीज़ों में हम जनता के बीच में जाने वाले हैं। आपने कहा कि उत्तराखंड में साबित साबित हुआ। साहब मैंने तराई बीज निगम का विषय उठाया था हाउस में, जिसमें आज भी गिरफ्तारियां हो रही हैं। अफसोस इस बात का है कि किसी भी सफ़ेद पोस्ट तक जो उसमें वाकई में जो सफ़ेद पोस्ट, अरे बहुत सारे लोग हैं, बीजेपी के बड़े नेता लोग हैं, मैं नाम नहीं लेना चाहता क्योंकि जब भाई जब मैं मैंने डॉक्यूमेंट्स विधानसभा को दिए हैं और विधानसभा की वो प्रॉपर्टी
कौन था ना, आप नाम लीजिए ना। आपने आरोप लगाया तो आप नाम भी नहीं आपको डर है कि मानहानि का दावा कर देंगे नेता?
मानहानि नहीं जी। अब जब तक जब तक कोई चीज़ कोर्ट में, देखिए नीचे का आदमी उसमें गिरफ्तारियां चल रही हैं, जब तक कोई चीज़ कोर्ट में साबित नहीं हो जाती तब तक मैं उसमें बोलना नहीं चाहता।
क्यों सदन के भीतर ये बात उठी?
उसमें
आपने ढैंचा बीज प्रकरण को लेकर सवाल उठाए थे, आपने उठाया था, और हरीश रावत जी कहते हैं ढैंचा बीज प्रकरण में कोई घोटाला नहीं हुआ।
मैंने उठाया था
वो कहते हैं तिलक जी हुआ ही नहीं है घोटाला, आप ऑन रिकॉर्ड है मेरे पास।
कोर्ट कोर्ट के उन्होंने क्या कहा, हरीश रावत जी ने क्या कहा, मुझे इससे मतलब नहीं।
हरीश रावत जी ने कहा कोई घोटाला नहीं हुआ।
मैंने विधानसभा में कोर्ट के द्वारा दिया गया अंतिम निर्णय की कॉपी विधानसभा की पीठ पे।
तो फिर हरीश रावत जी क्लीन चिट क्यों दे रहे हैं?
वो हरीश रावत जी उसका जवाब देंगे।
मतलब आपने आरोप लगाया, आपने सवाल उठाया, आप ही के बड़े नेता कह रहे हैं कि घोटाला हुआ ही नहीं।
मैंने तो मैंने तो मैंने तो कोर्ट, देखिए मैं रावत जी की टिप्पणी, मैं किसी नेता के बयान पे मैं कोई बात नहीं करना चाहता। मैंने जो कोर्ट का अंतिम निर्देश उसमें है कि इसमें बहुत बड़ा जो घोटाला, मतलब इसमें बहुत बड़ी अनियमितता हुई है, जो कोर्ट की अंतिम लाइन है वो मैंने विधानसभा की पीठ को दी है। दूसरा, जिसमें त्रिवेंद्र रावत जी के जो रांची से रिलेटेड एक विषय आया था, उसके भी उनके जो व्हाट्सएप ट्वीट्स हैं या व्हाट्सएप में उन्होंने जो आपस में बातचीत की है उसकी सारे, हाँ घोटाला किया, उसमें साफ साफ उसने कहा कि 25 लाख रुपए मुझसे लिए गए, वो भी मैंने नहीं नहीं ये ढैंचा बीच का नहीं, मैं तो अन्य विषय कह रहा हूँ।
घोटाला हुआ था। तो फिर हरीश रावत जी क्यों कह रहे हैं कि घोटाला नहीं हुआ था?
ढैंचा बीच का तो ढैंचा बीच में कोर्ट ने जो अंतिम निर्णय दिया है उसने उन्होंने ये कहा है, उसने कोर्ट ने ये माना है कि इसमें अनियमितता हुई है और राज्य को जो है धन का, धन की हानि हुई है, ये कोर्ट ने माना है।
ढांचा बीच में हुआ था।
और कोर्ट का जो डॉक्यूमेंट है लास्ट का, अभी इस समय मेरे पास नहीं है, तो मैं वो आप चाहेंगे तो मैं वो आप तक पहुंचा देंगे। उसके अलावा जो उनके उनका रांची से एक कनेक्शन था जिस पे आरोप लगे थे, उसके भी मैंने कागजात, बैंक के अकाउंट नंबर्स, सारी चीज़ें मैंने विधानसभा की पीठ में दी हैं। अब वो विधानसभा की
तो फिर हरीश रावत जी क्यों बचा रहे त्रिवेंद्र सिंह रावत को? नाम लेने से भी।
अब देखिए ये चीज़ तो हरीश रावत जी इसका जवाब दे सकते हैं।
अच्छा
मैं
चलिए आप थोड़ा सा लाइट करते हैं माहौल को।
ठीक। हम्म।
हरक सिंह रावत जी की स्थिति किस तरह की है आप
कैसे नेता लगते हैं हरक सिंह रावत आपको?
हरीश सिंह रावत जी दमदार नेता हैं और अपने आप को बार बार साबित भी करते हैं, क्योंकि इस बार वो खुद नहीं लड़ रहे थे चुनाव,
इस बारी क्या हुआ? साबित करने के लिए उनके वक्त उनकी बहू थी।
बहुत ही इस बार भाई बहुत बार फेल होते हैं, बहुत बार पास होते हैं, लेकिन मैक्सिमम टाइम वो पास रहे हैं।
तो पार्टी में दिखाई भी नहीं दे रहे थे।
पार्टी में नहीं दिखाई दे रहे तो हम नहीं कह सकते, क्योंकि एक दो बार हम लोगों की बैठकें हो चुकी हैं उनके साथ, और मेरे ख्याल से संभव तो आज अगर वो यहाँ होंगे तो आज शाम की बैठक में वो उपस्थित होंगे।
बुलाया आपका, मुबारकबाद दी क्या उन्होंने आपको?
हाँ, मुबारकबाद दी, मुझे एक बहुत सुंदर सा पौधा गमले के साथ गिफ्ट भी दिया।
अच्छा, एक बात हरक सिंह रावत को लेकर, क्योंकि जिक्र कर दिया, हरक सिंह रावत को लेकर सरकार आरोपों के कटघरे में खड़ी है, कांग्रेस का स्टैंड क्या है हरक सिंह रावत के साथ या फिर नहीं?
हरक सिंह रावत जी पे जो आरोप लगाए हैं, और मनोज रावत जी मेरे साथी विधायक थे, उन्होंने इस विषय को विधानसभा में उठाया था। अगर वो आरोप सिद्ध होते हैं तो फिर दोष जिस पे भी आएगा तो दोष ही तो दोषी है, उस पर मैं कुछ नहीं कह सकता कि अगर उन्होंने गलत किया होगा तो निश्चित ही उनके अगेंस्ट रहेंगे।
स्टैंड क्या है आपका? आरोप तो आपके थे।
आरोप थे मनोज रावत जी ने, मैं कह रहा हूँ ना, मेरे साथी मनोज, हाँ मनोज रावत ने आरोप लगाए, सिद्ध होना भी बहुत ज़रूरी है। मैंने इसीलिए कहा कि जो
नहीं तो आपने सीबीआई जांच की मांग की थी, आज कर रहे हैं सीबीआई जांच की मांग इस मामले को लेकर?
बहुत सारी हमने जांच की मांग हमने और भी की थी, हमने त्रिवेंद्र रावत जी के के स्टाफ के जो स्टिंग आए थे उसकी भी सीबीआई जांच की मांग की थी।
नहीं तो हरक सिंह रावत की बात की थी ना आपने, आपने हरक सिंह रावत के मामले पर कहा था कि सीबीआई जांच होनी चाहिए।
मैंने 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 तिलक जी तिलक जी तिलक जी मैं वो भी उस पर भी आ रहा हूँ। मैंने आर्बिट्रेशन के मामले सीबीआई को देने की बात की तो मुख्यमंत्री ने हाउस में बयान देने के बाद, जबकि हाउस में कभी सत्य से परे चीज़ नहीं कही जाती, जब आर्बिट्रेशन का विषय मैंने गैरसैंण में उठाया था कि इसमें असली चोरी जो है एन एस सेवेंटी फोर पे जो दिखाई जा रही वो नहीं है, असली चोरी आर्बिट्रेशन का है।
किस पे आरोप थे?
आरोप तात्कालिक जो डीएम रहे होंगे, जो मंत्री जो रहे होंगे, उन लोगों की है, अब कोई भी हो भाई जिसकी सरकार उसमें देखिए एन एस सेवेंटी फोर पे, एन एस सेवेंटी फोर का जो पूरा प्रकरण है अगर उसको देखें तो बीजेपी और कांग्रेस दोनों की गवर्नमेंट्स बारी बारी से रही हैं।
सिर्फ डीएम पे? कौन था मंत्री उस वक्त? नहीं तो आप, आप नाम क्यों, आप नाम क्यों ले रहे? हाँ, एन एच सेवेंटी फोर में कौन था? नहीं तो उस वक्त मंत्री कौन था?
अब मुझे, मैं ये नहीं कह सकता कौन मंत्री था, मैं तो कह रहा हूँ मुख्य, मुख्यमंत्री देखिए, देख
महाराज जी आप, आप नाम ही नहीं ले रहे उनका ना, तो आप जिनका आप जिनके ऊपर आपने पैसा बीच प्रकरण का लगाया एन एच ट्वेंटी फोर का, आप हरक सिंह रावत का नाम नहीं ले रहे।
मैंने, मैं, मैं, मैंने आपने नाम लिया, आपने नाम लिया ना, ये N S seventy four में आप, आप सुनिए ना, एन एस सेवेंटी फोर पे चाहे प्रेस है चाहे विधायकगण है, सबने केवल एन एस सेवेंटी फोर का नाम लेके कि घिपला हुआ है, पर आर्बिट्रेशन पर कोई नहीं बोला।
नहीं सेवेंटी एन एच twenty
और मैं कह रहा हूँ, मैं आरोप लगा रहा हूँ, मुख्यमंत्री जी ने हाउस में त्रिवेंद्र रावत जी ने कहा कि इस पर हम सीबीआई जांच बैठा रहे हैं और बाद में अपने बयान से मुकर गए, जबकि हाउस में गए।
नहीं वो तो नितिन गडकरी का मसला था। मैं ये कह रहा हूँ कि आरोप किसके ऊपर थे उस वक्त N H seventy four?
N S seventy four पे जो मोटा मोटे आरोप लगे वो लगे क्योंकि डीएम की बिना डीएम जो उस समय तात्कालिक डीएम रहे होंगे अलग अलग समय में, बिना जिला अधिकारी के ये नहीं हो सकता। और उसमें किन अधिकारियों का, किन मंत्रियों का या उनका संरक्षण, ये मेरी, मेरी बात सुने भाई तिलक जी, मेरी बात समझने की कोशिश कीजिए।
मंत्री महाराज जी, मंत्री तो था ना कोई
इस चीज़ को प्रूफ कैसे करेंगे जब तक डीएम जेल नहीं जाएगा, जब तक उच्चाधिकारी जेल नहीं जाएगा और अपने मुंह से बयान नहीं देगा कि फलाने के कहने में मैंने ये काम किया या फलाने के लिए मैंने ये काम किया, तब तक करण मेहरा नाम कैसे ले सकता है? इसको आप समझिए ना, टेक्निकल चीज़ है।
उस वक्त, तो आप नाम ले रहे थे सब कि एन एच सेवेंटी फोर में जो घोटाला हुआ।
किस में मैंने नाम किसी का नहीं लिया था,
नहीं आप मतलब संगठन के स्तर पर नाम नहीं लिए गए।
नाम नहीं लिया पार्टी ने, मैंने मेरी जानकारी मैंने, क्योंकि हमने यही कहा कि पहले
पार्टी पार्टी द्वारा।
अच्छा, आज मंत्री का नाम नहीं लेंगे क्योंकि वो आपके साथ है।
नहीं, मैं, नहीं, नहीं मेरे साथ नहीं, मैं हरक सिंह जी वाले में मैं साफ कह रहा हूँ कि अगर वो दोषी पाए जाएंगे तो उनके खिलाफ कार्रवाई होनी चाहिए।
आप मांग करें सीबीआई जांच हो?
हाँ, हमने मांग की है,
नहीं आप अभी मांग करें सीबीआई जांच हो इस मामले क्या?
मैं आज भी कह रहा हूँ सीबीआई जांच होनी चाहिए, और इन्हीं की नहीं, मैं इसीलिए कह रहा हूँ आर्बिट्रेशन के मामलों की भी सीबीआई जांच होनी चाहिए।
और एन एच ट्वेंटी फोर
वो, वो एन एस सेवेंटी फोर में जो आर्बिट्रेशन का मामला है उसकी भी सीबीआई जांच होनी चाहिए। जो आ, आ, यहाँ कुंभ में जो कोविड जांच का जो वो था उसकी भी सीबीआई जांच।
जी
छोटी मछलियों को पकड़ दे रहे हैं साहब, जिनके साथ था, जिन्होंने बिना उसके कागजात पूरे हुए, बिना वो मतलब वो आदमी उस योग्य नहीं था, उसके बाद भी उसको टेंडर्स दिला दिए, उन नेताओं तक आंच तभी जाएगी ना जब वो पकड़ा जाएगा और वो नाम लेगा कि फलाने ने मेरी मदद की, या, या अधिकारी जिन्होंने उसको लाइसेंस दिया वहाँ जांच का, उन तक जब आंच जाएगी तभी तो बड़े नेता तक भी जाएगी। हम तो ये चाहते हैं कि सफाई हो नीचे से लेकर ऊपर तक, जो दोषी है उसको जेल जाना चाहिए, वो चाहे किसी पार्टी का, चाहे कोई हो, कांग्रेसी हो।
हम्म, चाहे वो कांग्रेसी क्यों ना हो, कांग्रेसी क्यों ना।
हमारी गवर्नमेंट ने तो यूपीए में डाले हैं ना अपने लोग जेल में।
हाँ, तो आपने हरीश रावत सरकार में कितने जेल में डाल दिए थे?
भाई हरीश रावत सरकार का कोई घोटाला जो है साबित तो करे कोई,
विजय बहुगुणा के घोटाला नहीं हुआ था?
तो आज, आज उनको संरक्षण हम थोड़ा दे रहे हैं, बीजेपी दे रही है, <laughs> बीजेपी दे रही है ना, आरोप लगे।
आरोप तो लगे थे।
अब देखिए जो जिसकी सरकार है जांच उसको बैठाने है जी
मुस्लिम मुस्लिम यूनिवर्सिटी के ऊपर मुस्लिम यूनिवर्सिटी के ऊपर आप लोगों ने चुप्पी साध दी।
नहीं शादी हम लोगों ने कोई चुप्पी नहीं साधी, उसमें बाकायदा बयान है। बयान ये है कि उस व्यक्ति ने, आज उस व्यक्ति को निकाल जरूर दिया है, लेकिन मेरा ये कहना था कि उसने जिस समय उसको मनाया जा रहा था उसने पंद्रह सूत्री एक अपनी डिमांड्स रखी थी, उसमें से एक डिमांड ये भी थी। और ये किसी बड़े नेता ने नहीं कहा कि हम मुस्लिम यूनिवर्सिटी बना रहे या नहीं बना रहे, ये कहा गया कि उसमें से मैक्सिमम मांगे हमने मान ली है। उस व्यक्ति ने प्रेस करके बाद में कहा कि मुस्लिम यूनिवर्सिटी की बात हमने मना ली। आज वो कहता है कि कांग्रेस नहीं बनाएगी मैं बनाऊंगा, तो इसमें कांग्रेस का कहीं वो नहीं। अब कोई आदमी पंद्रह मांगे करता है, उसमें से दस मांगे हम मान रहे हैं, पाँच नहीं मान रहे हैं, तो उसमें पूरी की पंद्रह की पंद्रह का दोष जो है कांग्रेस के ऊपर नहीं डाला जा सकता।
आप लोगों ने प्रेस कॉन्फ्रेंस करके क्लियर भी नहीं किया इस चीज़ को।
सार्वजनिक रूप से।
आवश्यकता नहीं
सर हार का कारण बने।
अब आप चुनाव हार गए, हार का कारण वही निकला मुस्लिम यूनिवर्सिटी,
नहीं, मैंने कहा ना कारण बहुत सारे।
उसमें से एक था
हाँ निश्चित।
मुस्लिम यूनिवर्सिटी। एक महत्वपूर्ण सवाल और छूट गया मुझे लगता है, आ, आप मानते हैं कि हरीश रावत उत्तराखंड के सबसे बड़े नेता हैं कांग्रेस के? मानते हैं इस बात को?
कांग्रेस के नहीं, अगर देखें नरेंद्र तिवारी जी के बाद वही सबसे बड़े हैं।
उत्तराखंड के सबसे बड़े नेता हैं, मैं भी इस बात को स्वीकार करता हूं। लेकिन बतौर प्रदेश अध्यक्ष आपको नहीं लगता कि चंपावत में इस वक्त एक बहुत बड़ी स्थिति आ चुकी है जहां पर पुष्कर सिंह धामी, आपने कहा कि जनता ने धामी को नहीं चुना, इस अगर चुना होता तो धामी खुद चुनाव जीतते। आज ये स्थिति है वो चंपावत से चुनाव लड़ने जा रहे हैं। आपको नहीं लगता कि कांग्रेस को अगर एकजुट करना है, एक छत के नीचे लेकर आना है, वो कम्युनिकेशन गैप खत्म करना है, तो हरीश रावत को चंपावत से चुनाव लड़ना चाहिए?
देखिए, इस पर विचार विमर्श हो रहा है, हमने उनसे राय भी ली है इस विषय पे, रावत जी से भी, कि लेकिन आ, अपनी बड़ी ताकतों को इन चीज़ों में झोंकने से पहले कई चीज़ कई बार विचार विमर्श करने की आवश्यकता है। विचार विमर्श की आवश्यकता है, क्योंकि
नहीं, अगर अगर वो ये कहते हैं कि इस हार की जिम्मेदारी मैं लेता हूं, तो आपको नहीं लगता कि इस वक्त हरीश रावत को अगर आप खड़ा कर देंगे फेस बनाकर, तो पूरे के पूरे देश के अंदर एक चर्चा होगी कि हरीश रावत धामी के सामने चुनाव लड़ रहे हैं और कांग्रेस वहां पर आकर खड़ी हो जाएगी जहां पर आप सोचना चाह रहे हैं।
आपका सुझाव बहुत सही है, हम उनसे भी रिक्वेस्ट करेंगे अगर वो हाँ कहते हैं तो हमारे लिए तो बहुत अच्छा है, सोने पे सुहागा है।
दिक्कत क्या है?
भाई सहमति तो चाहिए।
हरीश रावत जी आपकी बात नहीं सुनेंगे अगर आप कहेंगे कि चुनावी रण में उतर जाइए, कौन मना करेगा उनको?
देखिए, मना स्थिति उन नहीं, उनकी मना स्थिति क्या है, वो किस तरीके से सोच रहे हैं ये तो उन वो जान सकते हैं। मैं उनसे रिक्वेस्ट ज़रूर कर सकता हूँ कि आपको पार्टी का आवश्यकता है, आपको ये जिम्मेदारी लेनी चाहिए, लेकिन हमको ये भी सोचना पड़ेगा जो वहाँ लंबे समय से हमारे विधायक रहे हैं, जो अपनी तैयारी करें हेमेश खरकवाल जी, तो उन नहीं उनसे राय, भाई राय लेना तो बनता है ना, यहाँ कोई डिक्टेटरशिप तो है नहीं।
तो हिमेश खरकवाल मना कर देंगे अगर हरीश रावत चुनाव? मैं एक उदाहरण के साथ आपके सामने आ सकता हूँ। सितारगंज में जब विजय बहुगुणा चुनाव लड़े थे, तब उस वक्त किरण मंडल ने जब सीट खाली की थी, तब उनके सामने प्रकाश पंत ने चुनाव लड़ा था। तब उन्होंने खुद कहा था, मैं जानता हूँ मेरी राजनीतिक हत्या हो रही है, लेकिन फिर भी मैं चुनाव लड़ूंगा क्योंकि मैं प्रकाश पंत हूँ। तो हरीश रावत ये जिम्मेदारी नहीं ले सकते।
नहीं, हरीश रावत जी से बात की जाएगी, मैं उनकी जो उन्होंने बोलना है उसको अभी मैं कैसे अभिव्यक्त कर सकता हूँ, क्योंकि आपने जो कहा है ठीक बात है, उनसे भी चर्चा की जाएगी। हम तो हरक सिंह रावत जी से भी कहेंगे कि आप चुनाव लड़ जाइए, हम हिमेश से भी बात करेंगे, क्योंकि हरक सिंह रावत जी जब चंपावत जिला बनाया है तो हरक सिंह रावत जी का उसमें बहुत बड़ा सहयोग रहा है। तो ऐसा नहीं है कि हरीश रावत जी हैं, हरक सिंह जी भी हैं, खुद हेमेश खरकवाल जी हैं, अन्य लोग।
ये तो आपने बहुत अच्छा ऑप्शन दे दिया हरक सिंह रावत तो हरक सिंह रावत तो वैसे ही कहते हैं कि भाई मैं आज तक कभी कोई चुनाव, मेरे को दस दिन पहले बता दीजिए मैं वहीं पर चुनाव लड़ जाऊंगा और जीत जाऊंगा। तो आप लोगों के लिए तो बहुत अच्छा ऑप्शन है।
अब ये पार्ट, पार्टी का अंदरूनी विषय है और अभी आज सीनियर्स की मीटिंग बुलाई है हम लोगों ने, उसमें चर्चा विमर्श कर।
आप चाहते हैं हरक सिंह रावत?
नहीं, मैं ऑप्शन बताया, आपने कहा हरीश रावत, मैंने कहा हरक सिंह जी भी ऑप्शन है, हेमेश भाई भी ऑप्शन है, वहाँ कठायत जी हैं वो भी ऑप्शन है, बहुत सारे नामों पर विचार हो सकते।
मतलब इस इलेक्शन को आप सीरियसली लेने वाले हो,
बिल्कुल सीरियसली लेंगे
पक्का
मतलब ऐसा नहीं कि आपने मुख्यमंत्री लड़ रहे थे छोड़।
निश्चित। नहीं, फॉरगो क्यों करेंगे भाई, चुनाव लड़ना है, हम लोग राजनीतिक दल हैं और मुख्य मुख्य विपक्षी दल हैं, ये हमारी जिम्मेदारी भी है कि हम मजबूती से चुनाव लड़ें।
नहीं तो वो एक चुनौती भी होगी, बतौर प्रदेश अध्यक्ष पहला चुनाव होगा आपका, सरेंडर तो नहीं करेंगे ना आप?
हाँ, मुझे मुझे नहीं लग, कतई नहीं, मैं मैं हार मानने वाला व्यक्ति नहीं हूँ।
अपने जो सीएम साहब हैं पुष्कर सिंह धामी जी, कैसे नेता लगते हैं आपको?
एज पर्सन कहूँ तो मुझे अच्छे लगते हैं क्योंकि बातचीत होती है और पहले से दुआ सलाम है विधायक बनने से पहले से, जब वो स्टूडेंट पॉलिटिक्स में थे तब से।
आपके प्रदेश अध्यक्षों का मैं जिक्र करूं, चाहे वो हरीश रावत जी हों, यशपाल आर्य जी हों, किशोर उपाध्याय जी अब तो आपका साथ छोड़ गए, गणेश गोदियाल जी हों, प्रीतम सिंह जी हों, तमाम बड़े बड़े दिग्गज रहे और अब आपको जिम्मेदारी मिली है। लेकिन सबसे बड़ी बीमारी जो मुझे समझ में आई, जो आपने बताया कि वो जो चेले चपाटे हैं, उनको कोई संकेत नहीं देना चाहोगे आप, बस बहुत हो गया, बर्दाश्त खत्म, मैं करण मारा।
आ, मैंने मैंने पहले दिन ही अपने संबोधन में भी और अपने मेरे से जो भी जिसने पूछा ये कहा कि मैं डिसिप्लिन पसंद आदमी हूँ और एक हद तक ही सहन हम करते हैं, करेंगे भी। जिस चीज़ से पार्टी के कार्यकर्ता का मनोबल टूटेगा, अगर इस तरीके की बातें आएंगी तो निश्चित ही उनके खिलाफ कार्रवाई होगी। और जो व्यक्ति जिस व्यक्ति के साथ है, अटैच्ड है या दिखाई देता है, अगर वो कुछ इस तरीके की हरकत कर रहा है तो उनके नेताओं से भी बात की जाएगी कि अमुक व्यक्ति ये ये चीज़ें कर रहा है, इससे पार्टी के अंदर जो है एक गलत मैसेज जा रहा है।
रबड़ स्टम्प तो नहीं होगी निशान समिति जैसे हुआ करती थी पुराने प्रदेश अध्यक्ष?
नहीं, मैं इसीलिए जल्दीबाजी में नहीं हूँ। मैं मेरे से लोगों ने प्रश्न किया कि आपको बने हुए नौ दिन हो गया, अभी तक हमने अनुशासन समिति नहीं बनाई, हरीश धामी को नोटिस देने की बात आपने कही थी, वो अभी तक नहीं गया। मैं इसीलिए बहुत, क्योंकि पहले जो लोग रहे हैं, अध्यक्ष रहे हैं, उनकी क्या दिक्कत है, मैं आज भी मैंने दो तीन लोगों को सुबह बुलाया था, बात की कि परेशानियाँ क्या आती हैं कि आप डिसीजन नहीं ले पाते, आपने क्यों मतलब कार्रवाई नहीं करते हैं, तो उनने जो बातें की उनको भी मैं समझना चाह रहा हूँ।
धामी जी को फोन किया था आपने?
मैंने दो तीन बार बल्कि ज़्यादा कुछ कॉल किए थे, नहीं उठने पे फिर मैंने व्हाट्सएप मैसेजेस किया उनको कि आप कहाँ हैं, फ़ोन नहीं उठाए।
नहीं उठाया, आपका फोन भी नहीं उठाया,
हाँ, मेरा भी फ़ोन नहीं उठाया।
क्यों?
अब ये तो जब वो मुलाकात होगी तभी पूछ पाऊँगा।
अच्छा, तो मैसेज का जवाब भी नहीं दे रहे आप।
मैसेज का जवाब नहीं दिया मैंने, केवल वही बोल रहा हूँ ना, वीडियोस देखी हैं अभी तक, और
आपने उनसे पूछा कि बीजेपी में जा रहे हो नहीं जा रहे? व्हाट्सएप से ही पूछ लेते आप।
मुझे ज़रूरत नहीं है शायद ये सब पूछने की।
नहीं पूछा।
अब आ, मतलब अब जो जो स्थितियाँ उसमें पूछने के लिए बचा कुछ नहीं है।
चलिए, मतलब वहाँ पर आप लोगों ने क्लियर कर दिया कि अब कुछ बचा नहीं है।
देखिए, उन्होंने उनका ये कहना, बाकी सारी चीज़ें चलती हैं, उनका ये कहना कि मैं बीजेपी के मुख्यमंत्री के लिए सीट छोड़ूंगा, 2027 में किसी भी कीमत में कांग्रेस से नहीं लड़ूंगा। अब सीनियर्स एक बार ट्राई कर लें, ये लोग बात कर लें, मेरा तो काम जो है वो मैं करूँगा। मैं जो कमेटी बनेगी, जो उनकी राय होगी उसके हिसाब से उसमें काम करेंगे।
मतलब कुल मिला के नए कप्तान बख्शेंगे नहीं, ये कह रहे हैं चाहे कोई भी हो।
देखिए, कहीं ना कहीं से शुरुआत तो करनी पड़ेगी।
शुरुआत करेंगे आप, आप बहुत बड़ी जगह हाथ मार रहे हैं वैसे शुरुआत करने के।
जी। मुझे पता है, मैंने अपने पहले संबोधन में कहा कि जून से लेके दिसंबर तक का महीना मेरे लिए बहुत कठिन जाने वाला है और मैं उसके लिए मेंटली तैयार हूँ।
हाँ।
तो पंडित जी से भी पूछवाया होगा आपने कि मतलब
नहीं, मैं मेरा पंडित जी से पूछने का राय नहीं थी, क्योंकि मैं जिस तरीके से कमेटी का गठन करने वाला
नहीं वो
हाँ नहीं, पर
हूँ।
नहीं वो आप कह रहे हो ना हरीश, नहीं नहीं वो कह रहे हैं हरीश रावत से टिप्स ले ली है मैंने।
होता है कई बारी कि ग्रह चाल भी आपकी थोड़ा सा।
नहीं नहीं, मैं, मेरा मतलब है क्योंकि कमेटी गठन होगा, 400 की कमेटी को मैं 50-55 में लेके आऊँगा,
चलिए हाँ।
हाँ।
कुछ लोगों को नोटिस जाएंगे, सो कॉल नोटिस जाएंगे, तो निश्चित ही उन सब ने मेरे खिलाफ मोर्चा खोलना है। तो मैं तैयार हूँ कि 3-4 महीने मेरे ऊपर बहुत
अच्छा, यहाँ पे लगता है बाउंसर भी लगवाएंगे आप।
बाउंसर्स <laughs> नहीं, बाउंसर्स की ज़रूरत नहीं है, बाउंसर्स की।
चलिए देख लीजिएगा सर, क्योंकि किशोर उपाध्याय जी भी यही बात बोलते थे। खैर ये कांग्रेस है, अब आपकी कांग्रेस है, करण माहरा की कांग्रेस है। कांग्रेस अब कैसे चलाएंगे नए कप्तान, देखना दिलचस्प होगा। हमारी शुभकामनाएं आपके साथ हैं। बहुत बहुत शुक्रिया, आपने News World India के लिए वक्त निकाला। Thank you so much.
Thank you very much.
तो ये थे हमारे साथ करण माहरा, जिन्होंने बेबाक अंदाज से अपनी बात को रखा और बड़ी बातें खुलकर कही, बेधड़क कही, और उन्होंने कहा जो अब तक कांग्रेस में चलता आया था अब यूं नहीं चलेगा, यानी कि ये गड्डी यूं नहीं चलेगी, अब गड्डी चलेगी करण माहरा के हिसाब से, यानी कार्यकर्ताओं के हिसाब से।
कार्यकर्ता के हिसाब से।
बहुत बहुत शुक्रिया। अगली बार होगी एक नई शख्सियत से मुलाकात। मुझे और मेरे सहयोगी हरीश जायसवाल जी को दीजिए इजाजत। नमस्कार, जय हिंद, जय भारत, जय उत्तराखंड।
Thank you.